हेलो फ्रेंड्स मैं वाईपी सिंग फ्रॉम गॉवर्मेंट पॉलिटेक्निक बदाई हूँ और मैं आज अपने इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करूँगा पैट पॉलिमरिक मैटेरियल की मैनुफेक्चरिंग और इसकी हिस्ट्री और इंट्रोडक्शन के बारे में पैट जो है वो हमारा पॉलि एथाइलीन टेरपेथलेट मैटेरियल होता है यह हम गया रखते हैं इसकी फुल फॉल पॉलिएथाइलीन टेरपेथलेट होती है तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी हिस्ट्री के बारे में पैट को सबसे पहले जोन रेक्स विन्फिल्ड और जोन टेनन्ट डिक्शन द्वारा नैंट्री बारे में 1947 में केलिको कंपनी की जो कि इंग्लेंड में इस्टेबलिश है इंग्लेंड में डेपलग किया था पैट हमारा एक बहुत ही कॉमन थर्मो प्लास्टिक मेटरियल है जो कि पॉली इस्टर फैमिली से ब्लॉंग करता है पैट मोस्टली जो है आपका ऐजा फाइवर क्लॉट में यूज किया जाता है soft drinks या beverages की जो bottles होती है उनकी manufacturing में या आप लोगों देखा होगा जो soft drink आपने cold drink की bottles बगारा देखी होंगी या mineral water की bottles होती है वो हमारा क्या होता है पैट मेटरियल ही होता है fat using as a fiber in cloths soft drink bottles and beverages bottles इसके अलावा फूड पैकेजिंग में भी फूड पैकेजिंग इसेक्टरा में बहुत वाइडली यूज़ किया जाता है लगबग 40% जो है इसकी बाटल्स जो है वो शॉफ्ट रिंग और बेवरेजिस बॉटल्स मैनुफेक्ट्रिंग में यूज़ की जाती है इसी के साथ पैट जो है वो हमारा ग्लास फाइबर के साथ ग्लास फाइबर के साथ कॉंबिनेशन बनाने के बाद जो है वो इंजीन रिंग रिंग में यूज़ किया जाता है पैट अपनी नैचरल स्टेट में कलरलेस होता है और सेमी रिजड होता है ठीक है लेकिन यह जरूरी नहीं है कि मेटियल हमारा पैट जो है वो सेमी रिजड ही हो यह डिपेंड करेगा इट्स डिपेंड और इट्स प्रोसेसिंग जा हम कह सकते हैं कि जिस प्रोसेसर जिस तरह से इसको बनाया जाता है यह उस पर डिपेंड करेगा कि मेटियल जो है वो हमारा सेमी रिजड होगा या फिर रिजड होगा या हम कह सकते हैं कि पैट जो है वो सेमी रिजड से रिजड भी हो सकता है पैट जो है वो हमारा इस्टर बेस्ट इंजीनरिंग थर्मो प्लास्टिक मेटियल है अब इस्टर बेस्ट है तो इसमें क्या होगा हमारा इस्टर ग्रूप यानि की सी ओ ओ प्रिजड होगा सी ओ कहां प्रिजड होगा जो पैट की हमारी में चैन होगी या हम कह सकते हैं बैक बोन चैन उसमें क्या होगा प्रिजड होगा ठीक है यह इसका हिस्ट्री और इंट्रोडक्शन हो गया अब हम बात करते हैं इसके कैमिकल इस्ट्रक्चर की कैमिकल इस्ट्रक्चर देख लेते हैं किस तरह का होता है यह कैमिकल इस्ट्रक्चर होता है पैट का अगर हम बात करें इसके कैमिकल फॉर्मूले की कैमिकल फॉर्मूले क्या होता है इसका C10H8O4 पैट ठीक है अब हम बात करते हैं इसकी प्रिप्रेशन की प्रिप्रेशन ओफ पैट पैट को बनाने के लिए सबसे पहले हमारी इसमें दो मोनोमर लिए जाते हैं जिसमें एक हमारा रहता है DMT जिसे हम Dimethyl Terapethylate कहते हैं या फिर इसकी जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं TPA इसके साथ दूसरा जो मोनोमर चाहिए होता है वह होता हमारा EG EG यानि की Ethylene Glycol ठीके इन दोनों के मोनोमर से हम पैट को प्रिपेर करते हैं इसके साथ में हमें Catalyst की जबरत होती है Catalyst हम या पर कौन सा यूज़ करते हैं Metal Catalyst Like Metal Acetate तो यहां पर जो है Metal Catalyst और इसकी बेस पर हम क्या करते हैं Pet को प्रेड्यूस करते हैं और यह जो प्रोसेजर होता है या यह प्रोसेज जो है वह हमारा Easter Exchange या हम इसको Istrification Process कहते हैं इस प्रोसेज में एक Low Molecular Weight Diester या Non Monomer Non Monomer हमारा क्या हो गया DMT या फिर TPA इसको लेते हैं और यह कितना रहाएगा हमारा One Mole ठीक है इसके बाद क्या है Ethylene Glycol लेते हैं Ethylene Glycol क्या रहाएगा इसकी Respect में हमारा 2.1 से 2.2 Mole किसका रहाएगा Ethylene Glycol का और इसके साथ में हम Catalyst जो यूज करेंगे तो Catalyst हमारे Antimony Trioxide या फिर Cobaltus Acetate इन में से कोई साथ यह Catalyst हम यूज करेंगे और इसमें हम Reaction कराते हैं Reaction हमारी जो है वह 150 degree centigrade पर लगबग होती है और इसके बाद हम इसमें Polymerization कराते हैं जिससे हमें क्या स्टेज में हमारा Complete होता है First Stage जो है वह हमारी क्या कहलाती है जैसे हमने भी पढ़ा Istrification इसके बाद Second Stage हमारी क्या होती है Pre-Polymerization और Third Stage हमारी होती है Finish Polymerization या Final Polymerization ठीक है यह में इसके थ्री स्टेजेस हैं जिसमें हमारा Pet फॉर्म होता है अब इसकी Chemical Reaction के बारे में बात कर लेते हैं Chemical Reaction और यह जो Polymerization होता है हमारा Poly Condensation होता है यानि कि Second Stage में हमारा क्या हो जागा Pre-Poly Condensation और Last Final Stage में हमारा क्या होगा Poly Condensation Chemical Reaction की बात कर लेते हैं सबसे पहले हम DMT की बात करें 2 Moles of Ethylene Glycol यानि की EG इसके हम Reaction कराएंगे Reaction कराने पर हमें क्या फॉर्म होगा पहले हमारा Istrification होगा Istrification हमारा बनेगा C6 H4 CO2 CH2 CH2 OH का Hold Twice इसे हम कहते हैं Bish Hydroxy Terapethylate और इसके साथ नमारा क्या बनेगा Biproduct 2 CH3 OH जिसे हम Methanol ठीक है इसके बाद Second Reaction क्या होगी N Monomer जो है वो हमारे किसके रहेंगे Bish Hydroxy Ethyl Terapethylate के CO2 CH2 CO2 CH2 OH Whole Twice Bish Hydroxy Terapethylate इसको हम क्या करेंगे Under Vacuum High Temperature पर React कराएंगे React कराने से हमारा क्या बनता है Pad CO C6 H4 CO2 CH2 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 O यह हमारा पैटफॉर्म होगा और जैसे मैंने बताए कि Poly Condensation होता है तो इसके साथ में Bi-Product हमारा बनेगा HO CH2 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 OH यह हमारा क्या होगा Ethylene Glycol ठीक है यह इसकी बेपर जो है वो साथ में रहेंगी इसके बाद हम बात करते हैं TPA अगर TPA से हम Ethylene Glycol की Reaction कराएं Catalyst की Presence में तो हमारी Reaction क्या हो जाएगी N Monomer लिये हैं हमने आपर पहने TPA के C6H4 CO2 H का Whole Twice Plus N Monomer HO CH2 CH2OH यह हमारा TPA होगा यह हमारा EG होगा इसकी Reaction कराएंगे तो हमारा क्या बनता है PAT CO C6H4 CO2 CO2 CH2 CH2 CH2O PAT और इसके साथ में हमारा 2NH2O By-Product में हमारा क्या रिमूव होगा Water ठीक है यह Reaction थी हमारी जिससे यह Clear हुगा कि हमारे जो PAT है वो इस तरह से Form होता है या अधर बें में हम देख सकते हैं DMT के लिए N Monomer जो है वो हमारे DMT के हो गए जिसमें हम N Monomer जी है हमने HO CH2 का होल ट्वाइस OH यह हमारा क्या है CH2 का होल ट्वाइस 2N-1 1-H3-C-O-H जी हमारा क्या बन रहा है हाँ पर पैटफॉर्म हो रहा है और यह क्या हो गए हमारा एथाइलिन ग्लाइकॉल इसी तरह से अगर हम TPA को देखें तो N Monomer OH TPA के हम ले लेंगे और N Monomer हम ले लिए यहाँ पर CH2 का होल ट्राइस OH यह हमारा एथाइलिन ग्लाइकॉल हो गया और यह हमारा क्या हो गया TPA और यहां से हमारा क्या है फॉर्म होगा PET CH2 का होल ट्राइस OH यह हमारा PET फॉर्म हो रहा है यहां पर भी प्लस 2N-1 H2O यह हमारा क्या हो जाएगा Water तो यह था हमारा PET जिसमें हमने आज डिसकस किया आपने इस वीडियो में इसकी history, introduction, chemical structure, chemical formula और इसकी preparation को chemical reaction हमने डिसकस की next वीडियो हम डिसकस करेंगे इसके manufacturing process या flow diagram की साहता से और इसकी जो properties हैं इसकी applications को हम अपने इसके second part में discuss करेंगे अज़े